और दोस्तों आपको कलेश प्लेट के दिखाएंगे यह एपको दौस्ती बर्णियों की जादा वी वाइरल है। क्या करते हैं में निए वाइं रेख लनडर के अंदर TVS अपाची की खलेड डाल देते हैं और पाइक जो है दोस्तों फिक जाद हो जाता है पर इससे कि दोस्तों की लाइप भूच फाम हो जाती है हमस्ट्टर की झालेंगे और दोस्तों कि अपाची जैसा आपको करके दिखाएंगे किया बात है यह बात है तो डिलने की सही सेटिंग में चाहिए तो दोस्तों चलते वीडीो की तरफ और आप लोगों को दिखाते तो दोस्तों बाइक को लगा सबसे पहले सर्विस रेंप पर उसके बात में इसका इंजन ओल निकालेंगे इसका सलेंसर खुलेंगे इसका फुट्रेज ढिला करेंगे और जल्दी से इसका सारी को सारा कलच कपर उपन कर देंगे तो दोस्तो अब भी चाहते हैं अपनी इस प्लंडर प्लस भी एक सिक्स का तो दोस्तों आप ऐस प्लेंडर की ही कलट प्लेटर डलाए उसी से आपको बस एक छोटी सी सेटिंग करनी है और आपकी पीक पड़े दोस्तों सेंब अपाची जैसा उठान हो जाएगा कलच छोड़े पर आपकी बायक दोस्तों एक दव मूब करेगी बायक आपके नीचे से चाहिएगी तो दोस्तों क्या बहुत सेटिंग है यह वीडियो आपको पूरा देखना है तो दोस्तों आप हमारे चैनल अकपर बाइक डोक्टर पर पहली वारा है तो चैनल को प्लीज कर लेना सब्सक्राइब और घंटिक निसान को आपको आल पर सेट कर देना है दोस्तों न तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना है और कमेंट करके जरूर बताना है तो अपनी हिरो एस प्लेंडर प्लस का यह जो इसका कलच था सारे का सारा खुल गया दोस्तों और इसकी यह कलच प्लेड है जो बिल्कुल बेकार हो चुकी है दोस्तों आप जब भी कलच किस तरह हम चाल जाता है शुशे दोस्तों जरूर की लिए नावल साप कर दे अब दोस्तों आपको बताइंगे जो नीकालश फलेंडम चाहिए और क्लच प्लेट अबर कलच टालने से पहले डालने से पहले शुकर कर्म करते हैं तो दोस्तों यह dogma है किसका कलच का पैंकिं इतने तो और आपको बतलते हैसे पेले क्षल गया क्या सैटिंग करने हिए तो दोस्तों इस बाइक के अंदर won sisi technology from medil japan कि यह लगाने वाले हैं तो मैं बताता हूं मैं इसके अंदर सेटिंग क्या करने दोस्तों सबसे पहले अपनी lug रेड़ इसको भी हम कर लेंगे बहार कुछ इस तरह से यह दोस्तो अपनी जो चारो क्लच प्लेट होती है स्प्लेंडर की वह वहार आ गई है उसके बाद में दोस्तो फ़र्ष्ट प्लेट जो है पहली प्लेट कुछ इस तरह से कटोरी या फिर प्याली में आपको रख देनी है ताकि जो अपनी प्लेट है अच्छे से सेट हो इसे करदेनी रखनी इसके पर फिरो हमने डाला था से अरे से इसके पाद में दोस्तो हमें तोस्तो तक यह पर तक आधे या यानि के था डाल देना है बो इसलिए जो अपनी क्लच प्लेट आई है सारी कि सारी कि अहल के अंदर में डूपगा पर जा जाए बस गए हैं कि Dolan आपको 10-20 मिनट तक के लिए आपको मोबिल में डले रहना है इतने अपनी जो वाइक इसका क्लच प्लच पे लग रहा था वह सारे का सारा चुटा लेते हैं तो 10-20 मिनट होने के बाद बाद के अंदर हम लगाएंगे दोस्तों एक और सेटिंग करनी है यह पहली सेटिंग तो जल्दी से यह 10-20 मिनट तक इसके अंदर डले रहने देना उसके बाद में जो काम हो रहा था इधर साइट में दोस्तों इसका जो पैगिन वेगी ने सारा हम छुटा लेते हैं और दोस्तों आपको कलेश प्लेट डालें और दोस्तों बाइक का पीक दिखाएंगे आपको ब जोगों को दिख लाएंगे। दोस्तों फाइनली जो इसका इंजन था साइट का कलच साइट कैंसा थुल गया है इसको और यह बाशिंग करके हमने सारी का सारए। और अवेले और और में यह घंटवी कंदा को कई टीर्म लहर दने सभी हम करना है अब दो सब आत्जर सब दो ने मेंं दो मैं दोस्तों एक यह चांप में में नुद taraf verschiedenen स्थाव वह कुछ यह पासी में सव्षाव दो आर्धेन छोन उससे मसें जिए दोस्तों क्लच प्लेट और फिट डालेंगे हम अपनी प्रेसर प्लेट कुछ इस तरह से फिट डालेंगे दोस्तों अपनी क्लच प्लेट जो कि हमें चार क्लच प्लेट और दोस्तों तीन प्रेसर प्लेट इसके अंदर हमें डाल लिए उसके बाद में लागा देंगे इसका क तैनकी कर दो दोस्तो इसकी अंदर करने के अब जो इसका अपनी इसकी को सब्सक्राइब चाहँ सेट कर दो 성 अपना नट है उसको लगाने के बाद तो पहले हम लगाने लिए फीおおel अबर्ट कोई वाल और हमें पास पूलर हैघाप कोई तरह से ऊफ्न में परिए अपने पूलर की मज़ से कोई फूल टाइट पहले यह 4 मुकाम पूलर लगा लेते हैं इस तरह से उसके बाद में दोस्तो इसको जो गोटी है यह कुछिश टाइब की गोटी होती है इसकी गोटी की मज़़त से दोस्तो हम कर देंगे इसको फूल टाइट कुछ इस तरह से पूरी पावर के साथ में आपको यह tight करना है दोस्तों यह dealer नहीं रह जाए अगर दोस्तों यह dealer रह गया तो आपकी clutch plate का pick up down हो जाएगा दोस्तों इस तरह से tight करने के बाद बस आपको यह दो कुछ इस type की बार्सल होती है यह आपको लगाना है वो भी spring की जगा पे और दोस्तों आपकी bike का जो pick up होता है बिल्कुछ same TBS Apache जैसे हो जाएगा सिर्फ Splunder की clutch plate लगाने से और यह दो बार सल लगाने से और दोस्तों हाँ clutch plate लगाने से पहले आप कोई सी भी A to Z कोई सी भी company की कोई सी भी bike के अंदर दोस्तों clutch plate लगा रहे हैं तो इन clutch plate को अपने oil के अंदर जरूर कम से कम आदे गंटे तक डाल दें यह 10-20 मिनट भी डाल सकते हैं अगर ज्यादे बैश्ट अच्छा रिजट लेना है आपको तो आदे गंटे तक अदर आपको एक clutch plate डाल देनी है उसके बाद में यह दोस्तों आपको दो बार सल कुछ इस तरह से यह लगा देनी है उसके बाद में दोस्तों यह इस प्रिंग होल्डर होता है जिसके अंदर अपना bearing लगता है इसको भी हम लगा देते हैं उसके बाद में दोस्तों इसके चारों के चारों बोल्ट हमें लगा देने है जो के अपने 10 नमबर के होते है तो दोस्तों आप हमारे चैनल अकबर बाईक डोक्टर पर दोस्तों पहली बार आएं तो चैनल को प्लीज कर लेना सब्सक्राइब और घंटी निसान को आपको दवा देना है आल पे वो इसलिए दोस्तों जब भी हम न्यू वीडियो डालेंगे सबसे पहले आपके पास आजाएगी तो कुछ इस तरह से इसको हम कर देटे टाइट तो दोस्तों अब इसका जो कलज था यह सारे का सारा फिट कर लेते हैं उसके बाद में आपको लाश्ट वाले पार्ट में मिलते हैं तो जल्दी से इस कलज को हम कर लेते हैं और उसके बाद में आपको दिखलाते हैं बाइक का पीक बिल्कुल TBS अपाची जैसा हो जाएगा दोस्तों तो जल्दी से इसको फिट कर लेते हैं और आपको पीकप तो दोस्तों लगाते हैं बाइक में फर्श्ट गेर और इसका पीकप देखते हैं तो दोस्तों वीडियो में दी जानकारी आपको कैंसी लगी कमेंट करके जरूर बताना है और अच्छी लगी तो लाइक करना है और आप हमारे चैनल अक्बर बैट डॉक्टर पर पहली वारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भंटी की निसान को आपको कर देना है आल पर सेट एंक फुल वाचिंग वीडियो